हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। आज मुझे इस वीडियो में आप सबसे बहुत ज़रूरी बातें शेयर करनी है, इसीलिए वीडियो के साथ पूरा बने रहिएगा। और मेरे चैनल पे आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो ये कल रात का टाइम था, साढ़े आठ बजे की मेरी क्लास थी। तो आपको ना यहाँ पे मैं ना कट कर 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 के एक्सरसाइज दिखा रही हूँ, पूरी नहीं दिखाई है। तो मैंने जंपिंग्स कर ली थी, उसके बाद ये मैंने स्क्वाट्स बोलते हैं इनको, शायद स्क्वाट्स कर लिए थे। उसके बाद ये मेरी लेग एक्सरसाइज थी। फिर ये लेफ़्ट साइड की जो आपको पता ही है लेफ़्ट एक्सरसाइज, उसके बाद पीछे बैक एक्सरसाइज। ये मुझे ये तो आपको भी कुछ कुछ याद हो ही गई होंगी। अब ये तो मेरी रूटीन एक्सरसाइज हो गई है। सर को सर क्लास में मतलब शुरू करते हैं, मैं अपने आप क्लास मतलब करने लग जाती हूँ। मुझे पता है ये जो एक्सरसाइजेज हैं जो मैं आपके सामने इस टाइम कर रही हूँ, ये तो मुझे डेली करनी ही करनी होती है। तो ये मेरी देखिए इस तरीके से क्रॉस एक्सरसाइज है, ये भी मैंने बहुत अच्छे से कर ली थी। तो तो मेरे को ना अभी सर ने मेरे को मतलब मेरा हो जाएगा, मुझे पता है इस महीने तक मेरा चार किलो वज़न कम हो जाएगा अगर मैं सर की एक एक बात फॉलो करूँगी। तो सर ने मुझ मेरा ना अब क्या है ना, सर खुद मेरा डाइट प्लान बताते हैं कि अगले दिन मुझे क्या खाना है और मैं क्या खा सकती हूँ, डिस्कस करते हैं हर रोज़ का। क्योंकि सर को ये बात तो समझ आ चुकी है कि निधि को अगर नहीं बताते ना कि हाँ क्या खाना है, तो वो अपने दिमाग से कुछ भी ऊटपटांग खा लेती है। इसीलिए अब सर मेरे को बता देते हैं। जैसे आज मुझे बता रखा है कि सुबह जैसे मैंने उपमा खा लिया था, अब मुझे दिन में लंच में एक मिसी रोटी, चटनी और एक कटोरी दही खानी है। उसके अलावा मुझे शाम को थोड़ा बहुत सलाद खाना है और रात को मुझे दाल लेनी है। तो ये मेरा आज का डाइट प्लान है। दो टाइम मैं सलाद खा सकती हूँ और अगर बीच में भूख लगती है मुझे, अगर होता है ना कई बार कि आपको ये लगता है यार हमको खाना खा लिया लेकिन आपको फिर भी लगता है कि नहीं यार पेट नहीं भरा, तो मैं उस टाइम फल फ्रूट खा सकती हूँ। कोई भी जैसे फल ले लिया, सेब खा लिया, कुछ भी आज के मौसम वाले जो फ्रूट हैं, बस मुझे केला नहीं खाना है। और सर ने मुझे एक रेसिपी बताई है जो मतलब गर्म पानी में जैसे रात को सोने से पहले मुझे पीना है एक गिलास गर्म पानी में। अब मैं एक बार मैं सर से दोबारा पूछूंगी उनमें क्या इंग्रेडिएंट्स डालने हैं, मेरे भी दिमाग से थोड़े से स्लिप हो गए हैं। फिर वो जो ड्रिंक है ना जो गर्म पानी में जो बनाते हैं, उससे उससे वज़न बहुत जल्दी कम होगा, तो वो मैं आप सबके साथ भी शेयर कर दूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैं लेट कर ये पैरों की एक्सरसाइज करने लग रही हूँ, तो बहुत बढ़िया है, मेरा रूटीन बहुत ज़्यादा अच्छा चलने लग रहा है। तो हाँ, आपसे मैं कुछ बातें शेयर कर देती हूँ। देखिए पहली बात तो एक अभी कुछ टाइम पहले मेरी वीडियोस गई थी चोरी के ऊपर कि देखिए हमारी कॉलोनी में काफ़ी चोरियाँ हुई, हमारे घर में चोरियाँ हुई और ऐसी चीज़ों की चोरियाँ हुई हैं जो कि कहने लायक ही नहीं होती कि ये चोरियाँ हैं, है ना, कि सामान उठा उठा के लेके जा रहे हैं। मतलब सामान कौन उठाता है, आप खुद ही सोचिए ना। हमारा यूज़ का सामान जैसे हमारी कढ़ाई हो गई या बर्तन हो गए, इस तरीके का सामान जो भी दिखता है वही उठा लिया। तो मैं यहाँ पे आप सबको क्लियर कर देती हूँ, यहाँ पे एक्चुअली हो क्या रहा है। मैं यहाँ पर नाम मेंशन नहीं कर रही हूँ, लेकिन मुझे पता है, हमें पता है कि कौन है जो एक्चुअली हमारे ही पड़ोस में कोई हैं, पड़ोसी हैं जो कि क्या करते हैं, चोरियाँ करते हैं। और वो क्या करते हैं ना, पहले नज़र रखते हैं कि कौन सा घर है, किस घर में कौन आया है। और सबसे ज़्यादा किराएदार जो होते हैं ना, मतलब उनकी नज़र रखा जाता है, क्योंकि वो नए लोग होते हैं तो उनको पता नहीं होता, वो जैसे नया नया सामान शिफ्ट करके रखा होता है उन्होंने, तो उनका घर पर नज़र रख लेते हैं। और उसके बाद वो जो पड़ोसी है ना वो फिर वो कर, मतलब ये ये ना, और वो ना पता है क्या करते हैं, गेट टप के चोरी कर लेते हैं। मतलब जो हमारा जैसे आपने देखा है फ्रंट में जो गेट है उसके ऊपर से कूद मार लेते हैं, कूद मार के मतलब जो भी सामान है उन्होंने कर लिया जो करना था, उसके बाद चोरी करके वो सामान को उसी टाइम जैसे ना मान लो उन्होंने सामान चोरी किया उसके घंटे दो घंटे बाद ही जैसे अब वो सामान ना उनका परिवार वाले आगे भिजवा देते हैं, मतलब जैसे बाइक पे चले गए आगे सामान लेके और फटाफट कहीं और रखवा देते हैं, ताकि कल को बाई चांस हमारी कॉलोनी में किसी चेकिंग भी होती है तो वो सामान वहाँ पे मिलेगा भी नहीं। तो इतने मतलब आप सोचो ना, अब मेरे हमें कितनी टेंशन होगी कि देखो यार घर में क्या सामान नहीं पड़ा होता और इस तरीके से चोरियाँ होती हैं। और हमने हमें तो पता भी चल चुका कि कौन कौन करता है ऐसे, कौन कर करने लग रहा है, तो हमें तो बहुत ज़्यादा अलर्ट रहने की ज़रूरत है। देखिए अभी हम कुछ बोल नहीं सकते क्योंकि देखो हमारा कोई अभी तक ये लगा लो सामान सामान चोरी हुआ, जैसे घी घी चोरी हो गया था, कभी बोतल निकल गई थी घर से, सामान छुटपुट सामान चोरी हो रहा था। क्योंकि देखिए पता है क्या होता है, आप लोग भी कमेंट कर रहे थे कि ऐसे कौन चोरी करता है ऐसा सामान, तो कई लोगों की ना साइकोलॉजिकल आदत हो जाती है, क्योंकि देखो जिनकी आदत हो जाती है ना चीज़ें उठाने की, वो उठाते हैं इस तरीके से। तो अब हम क्या करेंगे ना, हम ताले बदलेंगे हमारे घर के, जो दूसरे वाले जो होते हैं ना, जो दरवाजे पे लॉक सिस्टम लग जाता है, क्योंकि ये कुंडी तो कुछ भी नहीं है, कुंडी तो एक झटका ईंट मारी खुल गई, तो जाके दो तीन ताले अच्छे अच्छे मेरे को बाज़ार से आज चक्कर लगेगा कल लगेगा, देखते हैं जैसे ही पापा जी आएंगे उनके साथ जाके कुछ अच्छे ताले लेकर आऊँगी मैं घर के लिए। क्योंकि आगे से जो मम्मी वाला घर है वो तो सेफ़ है, क्योंकि पूरा मैंने बंद करवा रखा है, आगे से बंद लॉक लगा लो ताला तो वहाँ सेफ्टी रहती है, पीछे से भी थोड़ा सा ना ताला वाला लगवा देना चाहिए, मतलब सेफ्टी का पूरा इंतज़ाम मुझे घर का करना पड़ेगा अभी। और मेरे वाले घर के लिए भी मैं एक एक्स्ट्रा ताला और लेकर आऊँगी, और ताकि हमारा घर अच्छे से सेफ़ रहे, क्योंकि सेफ्टी बहुत ज़रूरी है। मैं मानती हूँ कि हमारे घर में बहुत ज़्यादा कोई सोना चांदी तो पड़ा नहीं है कि लाखों रुपए के सोना चांदी, और ना ही मैं इतना ज़्यादा कैश घर पे रखती हूँ, बहुत कम होता है कैश, मिनिमम मैक्सिमम चार पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा मैं घर पे पैसा रखती भी नहीं हूँ, क्योंकि इतना ही ज़रूरत होती है घर पे, चल जाता है काम। तो इसीलिए मैं, लेकिन फिर भी यार कुछ भी सामान उठा लो, एक एक चीज़ कितनी महंगी आती है। अब हमारे घर में मान लो हमारी कोई कढ़ाई उठा के ले जाए, वो कढ़ाई ना पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपये की तो नई खरीदी हुई है, और अभी अभी रिसेंटली ख़रीदी है, कोई पंद्रह सौ की, कोई दो हज़ार की। बर्तन भी इतने महंगे आते हैं आजकल एक एक, तो नुकसान तो नुकसान ही होता है। और कल को बाई चांस कोई घर में आ जाए, कोई मोबाइल फ़ोन, पता नहीं क्या क्या सामान रखा हो, है ना। तो इसीलिए घर की सेफ्टी ज़रूरी है। इसीलिए घर के लिए मम्मी ने बोला है कि तेरा जैसे ही चक्कर लगे बाज़ार का दो तीन अच्छे ताले ले आ मजबूत, और वो कंपनी वाले ताले लगवा ले। कंपनी वाले वो होते हैं जो दरवाजे पे लॉक हो जाते हैं, मतलब वो थोड़े मजबूत काम होता है। तो मुझे घर पे ये ज़रूरी है सबसे ज़्यादा पहले कि मजबूती का काम करवाना बहुत ज़रूरी है।
तो ये देखो, ये मैंने सारी एक्सरसाइज शूट नहीं करी थी, कुछ कुछ छोड़ दी थी। और ये देखो यहाँ पे सर बीच बीच में मुझे बता भी रहे थे कि कौन कौन से कैसे एक्सरसाइजेस करनी है, समझा भी रहे थे और मुझे अच्छे से समझ भी आ जाता है। तो ये देखिए इस तरीके से अब मैं जंपिंग्स करके अपना वज़न चेक करूँगी, क्योंकि आज जैसे मेरा ना वज़न में काफ़ी फ़र्क आने लग गया। स्टार्टिंग में तो मेरा स्टक था वज़न, एक किलो भी कम नहीं हो रहा था। फिर मैंने सिक्सटी नाइन पॉइंट टू के जी पे अपना वेट लॉस जर्नी शुरू की थी और इस टाइम मेरा वज़न सिक्सटी एट के जी पे आ चुका है। मतलब करीबन मेरा सात दिनों में, सात आठ सात दिन हो गए एक हफ्ता एक्सरसाइज करते हुए मैंने एक किलो वज़न अपना तोड़ लिया है।
मैंने खुद के लिए बना लिया है उपमा।
इसके अलावा हमारी फैमिली में अभी जल्दी एक शादी भी है। किसकी है शादी, क्या है, वो मैं अभी आपके साथ शेयर नहीं कर रही हूँ, आपको जल्दी पता चल ही जाएगा आ, आने वाले कुछ वीडियोस में। तो ये देखिए, वो मैं आपको शेयर कर दूँगी। उससे पहले आप ये देखिए, मेरी एक्सरसाइज देख लीजिए। ये मैं पुशअप्स करने लग रही हूँ और आप कहते हो हाथों को तो पता है आगे की तरफ फ्रंट में रखती हूँ तो बड़ा मुश्किल हो जाता है अपने आप को उठाना, क्योंकि अभी धीरे धीरे बॉडी हैबिचुअल हो रही है मेरे को एक्सरसाइज की। और सर भी बहुत अच्छे से एक्सरसाइज समझाते हैं। अभी फ़िलहाल क्या है ना, देखिए मैं दिन की तीन वीडियोस लेकर आती हूँ यूट्यूब पे। कई बार तो दिल होता है कि दिन की दो वीडियोस कर दूँ, लेकिन एक बार मेरा जो ये लोन है ना मेरे ऊपर, बस ये निकल जाए मेरा, उसके बाद मैं थोड़ी सी फ्री हो जाऊंगी। क्योंकि जहाँ तक फिर भी माइंड में ना देखो कुछ भी हो, मैं कई दिन नहीं सोचती, लेकिन कभी कभी फिर दिमाग में आ जाता है कि निधि तेरे को अभी इतने पैसे तेरे ऊपर है जो तुझे देनदारी है, वो देनदारी ख़त्म हो जाए, उसके बाद मुझे कोई भी टेंशन नहीं है। क्योंकि देखो अभी क्या है ना, मेरे को फिर भी रहता है कि यार थोड़ी अच्छी सैलरी आ जाए यूट्यूब से ताकि मेरा थोड़ा ये लोन निकल जाए। लेकिन कल को तो फिर कोई इतनी टेंशन नहीं होगी, फिर तो चाहे मेरे महीने के यूट्यूब से बहुत ज़्यादा नहीं कहती हूँ मैं, बीस हज़ार रुपये भी मेरे आया करेंगे ना हर महीने, मैं उसमें बहुत ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि उसमें भी मेरा घर मेरा अच्छे से मैं चला सकती हूँ। मैं अपना दूध का बिल, बच्चे का खर्चा, खाना पीना सब मैं अच्छे से मैनेज कर सकती हूँ। तो यही है कि फ़िलहाल अभी थोड़ा सा इसीलिए रहता है कि अभी बहुत ज़्यादा लोन नहीं है मेरे सर पे, तीन लाख रुपए का कर्जा रह रहा है बस मेरा। वो भी मेरे को ये है कि तीन से एक बार दो लाख पे आ जाएगा ना तो थोड़ा सा फिर सुनने में भी अच्छा लगता है। देखो आपको भी मैं बताऊँ कि अब तो बस दो लाख का ही लोन रह गया है मेरे ऊपर, तो फिर थोड़ा सा दिमाग से प्रेशर ना धीरे धीरे कम होता है। एक टाइम पे जब मैंने छः लाख रुपए का लोन लिया था ना, मेरे ऊपर एकदम से इतना प्रेशर आ गया था ना, मैं ऐसे डर गई थी, मतलब रातों की नींद तक गायब हो गई थी। मुझे लगता था यार मैं कैसे इस लोन को चुकाऊंगी, ले तो लिया मैंने, मैंने बहुत बड़ा रिस्क लिया था, लेकिन वो रिस्क ना कामयाब निकला, क्योंकि मैंने वो लोन लिया तो अब उसमें से आधा लोन तो मैं चुका ही चुकी हूँ, छः में से तीन लाख का तो निकल ही गया। तो अब मुझे लगता है कि देख अगर उस टाइम अगर, वरना तो मैं ये घर लेती ही ना, मेरे को ये लगता कि यार मैं इतना लोन कहाँ से करूँगी, इतना पैसा कहाँ से अरेंजमेंट होगा, लेकिन धीरे धीरे मेहनत कर करके वो सारा भी कर दिया लगभग लगभग। अब बस इसको दो लाख पे ले आऊँ इस महीने, ना मैं जुलाई के आखिरी में एक किश्त भर के दो लाख पे ले आती लोन, लेकिन इस महीने मेरे खर्चे बहुत ज़्यादा हो गए। एकदम से मुझे एक और नए मोबाइल फ़ोन की ज़रूरत पड़ गई थी और वो रिक्वायरमेंट थी मेरी। कोई ऐसा नहीं था कि मैं अपने टाइम पास मतलब होता नहीं कि हाँ चलो आ, मन कर रहा है, मन नहीं कर रहा था। आप भी समझ सकते हो मैं यूट्यूब पर हूँ। आप कह रहे थे ना कि फ़ोन लेने की नए क्या ज़रूरत थी, क्योंकि मेरी वीडियोस का काम था और पिछले छः महीने से ना आप भी जानते हो मेरी वीडियोस क्वालिटी इतनी ख़राब हो गई थी, इतनी पुअर थी, क्योंकि मेरा अब कैमरा भी अच्छा नहीं था फ़ोन का और भी बहुत सारे इश्यूज़ आ रहे थे। तो मेन तो ये था और दूसरा था कि मेरा बच्चा इतना बीमार रहता है तो मैं उसके ऊपर भी थोड़ा पैसा लगाना चाहती थी। मैं चाहती थी उसकी खुराक पे अच्छा पैसा लगाऊँ मैं, इसीलिए मैं मेरे को था कि देखो मैं मरू मरू करके पैसा जोड़ के चुका तो देती, लेकिन मेरे को था कि मैं महीने का ना इस महीने दस हज़ार रुपये तक ना अपने बच्चे पे खर्च करूँगी, मतलब खाने पीने पे अच्छा लेकर आऊँगी। तो इसलिए मैं ड्राई फ्रूट्स वगैरह पे भी मैंने काफ़ी खर्चा किया और अभी भी मैंने कुछ रख रखे हैं पैसे जो कि बच्चे के खाने पीने पे, मेरे भी खाने पीने पे, ऐसे नहीं कहूँगी सिर्फ बच्चे के अच्छा जो है खुराक डाइट वगैरह प्लान उस पर मैं लगाऊँगी पैसा। तो एक ये सेकंड कारण था। दूसरा मुझे मेरी मम्मी के लिए भी एक मोबाइल फ़ोन ख़रीदना था, वो भी रिक्वायरमेंट थी, ज़रूरत थी। तो बस इन्हीं चीज़ों पे ये ना लगा लो कि पैसा लग गया इस महीने, काफ़ी लग गया और अभी इसीलिए सेविंग मेरी हो नहीं पाई इस महीने, तो कुछ भी सेविंग नहीं हो पाई। और ऊपर से मेरे को मेरे पापा जी के साढ़े सोलह हज़ार रुपये देने थे, तो चाहती तो वो मैं बाद में भी दे देती, पापा जी को पैके दिए देने वाले घर के पैसे की कोई जल्दी नहीं थी पापा जी को, चाहे मैं अभी दो तीन महीने बाद भी दे देती। तो पापा जी ने तो कह रखा था कि अपना पहले लोन चुका ले, बाद में देख लियो, बेशक ना भी दियो कोई बात नहीं, लेकिन मेरे को ये है कि नहीं मुझे वापस तो करने हैं। मैंने कहा, पापा जी ने कहा कि कोई नहीं आ, क्या हो गया, मेरे को नहीं चाहिए। पापा जी ने मना भी कर दिया, लेकिन मैंने फिर भी कहा नहीं पापा जी, क्योंकि कल को मुझे दोबारा लेने पड़ जाएँ। तो मेरे को ये रहता है कि देखो मेरे पापा जी का ऐसा है कि देखो अगर मैं उनके पैसे आप स्टार्टिंग से ऐसा रहा है कि मैं उनसे लेती हूँ तो उनके वापस कर देती हूँ दो तीन महीने बाद, जैसे पंद्रह हज़ार लिए दो तीन महीने बाद उनके पंद्रह हज़ार वापस कर दिए, तो मैं मांगने लायक हूँ। अगर मान लो अब ये पैसे मैंने पापा जी से के वापस नहीं करे, तीन चार महीने बाद मुझे फिर पंद्रह हज़ार की ज़रूरत पड़ गई तो मैं मांगने लायक नहीं रहूँगी। तो ये एक उधारी भी तभी तक चलती है जब तक आप उधार वापस करते रहो, है ना। तो इसीलिए मैं पापा जी के ना पैसे अभी मैंने सोचा चलो मैं उनकी भी वापस कर दूँगी इस महीने, साढ़े सोलह हज़ार उनके वापस कर दिए, दो ढाई हज़ार मम्मी के देने थे मैंने वो भी वापस कर दिए, दूध का बिल भी चला गया। तो कुल मिला के मेरे जो खर्चे थे ना, घर के जो खर्च उधारी थी सारी मेरी ख़त्म हो गई है, ठीक है, हो जाएगी। तो बस बात रहेगी फिर बस मेरे घर का लोन जो बस वो तीन लाख रुपए रह गया है, उसको अब मेरे को बस ये है कि ना, बस मेरी कोशिश ये है कि इस अगले महीने अगस्त के आखिरी तक मैं इस लोन को बस दो लाख रुपए पे ले आऊँ। तो उसके बाद तो चलो धीरे धीरे करेंगे, मेहनत कर करके इसे चुका देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से आज मेरी ये पैरों की एक्सरसाइज थी, ये सुबह का टाइम था, अगला दिन आ गया था। एक्चुअली कल रात को सर ने बहुत स्ट्रॉन्ग वाली एक्सरसाइज करवाई थी, मेरी हिम्मत ही नहीं रही रात का, मैंने कुछ भी फिर शूट नहीं किया, थक गई थी मैं काफ़ी ज़्यादा। और होता है पैरों की कल कुछ नई एक्सरसाइज सिखाई थी जो कि मैंने शूट भी नहीं करी, बस मैंने सोचा चलो आज करूँगी तो आज सर ने सुबह वो वाली एक्सरसाइज रिपीट नहीं करवाई, वो रात को होंगी तो मैं आपको दिखा दूँगी कौन सी थी। तो ये मेरी पेट की एक्सरसाइज है और इसमें ना क्या होता है ना, ऐसे लेट के ना नीचे हिप्स पे हाथ रखना पड़ता है, हिप्स के नीचे, ताकि आपको थोड़ा बैलेंस बने और गर्दन थोड़ी सी उठानी पड़ती है और आपके जो पाँव है ना उनको इकट्ठा रख के यहाँ मैं नंबर्स बना रही हूँ, वन टू थ्री, दोनों पैरों को जोड़ के जैसे वन बनाना हो हवा में, फिर टू बनाना, फिर थ्री बनाना। इससे ना आपके जो जोड़ों पे एकदम से जोर पड़ता है और वहाँ का फैट अच्छे से लूज़ होता है। तो इस टाइम आपको पता है, देखो यार मैंने अपना जो ये बुरा टाइम है ना अपनी ज़िंदगी का ऐसे ही निकाला है, खुद को कामों में व्यस्त करके, चीज़ें करके, पॉजिटिवली निकाला है, हिम्मत से खड़ी हुई हूँ और हिम्मत से ही आगे खड़ी रहूँगी, काम करती रहूँगी। और आज के टाइम में जितना पॉजिटिव आप खुद देख सकते हो, मेरा कंटेंट कितना पॉजिटिव है, मेरी वीडियोज़ इतनी पॉजिटिव है ना, आप खुद देखिए। मैं मतलब पिछले काफ़ी टाइम से ना मतलब मैं खुद अब रोती तक नहीं हूँ वीडियोज़ में भी, अब अपनी लाइफ में भी, क्योंकि मैंने रोना भी छोड़ दिया। मैं कहा किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे आप कितना रो लो, लेकिन लोग तो फिर भी आपको ही गलत बोलते हैं, उल्टा बोलते हैं, अपने भी नहीं समझते। जब दुख, जब लोग दुनिया में अपने लोग दुख नहीं समझते तो पराये क्या समझेंगे। इसीलिए किसी के सामने कोई रोने का कोई फ़ायदा नहीं होता। अपनी ज़िंदगी में स्ट्रॉन्ग बन के अपनी लाइफ को अच्छे से इंजॉय करो, खुश रहो। तो क्योंकि खुश रहोगे तो देखो आपकी, आपको भी समझ आता है, मुझे भी समझ में आता है कि ना लोगों को अपना, अपनी लाइफ की ना में हमेशा स्ट्रॉन्ग बन के लाइफ में आगे चलना चाहिए। ठीक है जी, इस वीडियो को एंड करती हूँ, नेक्स्ट ब्लॉग फिर कंटिन्यू करते हैं। Bye bye, take care, lots of love.